दोस्तों, ये है देखिए गाजर। और ये गाजर वो वाली है जो ऑरेंज गाजर होती है। देखिए, ये बहुत सुंदर गाजर आई है हमारे यहाँ। और हमने ये भी हार्डली हार्डली थर्टी डेज़ में हो गई है, क्योंकि हमने लास्ट मंथ इसको आ, मार्च में yes March mid of March हमने इसको लगवाया था। और देखिए कितना अच्छा गाजर हुआ है। और मिडिल फिंगर के बराबर इसकी थोड़ा सा उससे ज़्यादा इसकी मोटाई हो चुकी है और बहुत शानदार गाजरें आई हैं। हाँ हल्की सी मीठापन कम है, उस शायद उस गाजर का मीठापन कम रहता भी है। रेड वाली जो गाजर होती है उसका मीठापन ज़्यादा रहता है, जहाँ तक मुझे नॉलेज है। आ, तो उस गाजर के जैसे ही मीठी तो नहीं है, लेकिन हाँ खूबसूरत बहुत है और आ, अच्छी भी है कह सकते हैं। तो ये मैं आपसे शेयर कर रही थी किचन गार्डन में। देखिए कितना सुंदर गाजर है, वहाँ हमारा टमाटर हो रहा है। दोस्तों इतना टमाटर निकला है इस बार कि आप देखिए देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, थोड़ा ब्लर हो रहा है, ये देखिए खूब टमाटर निकला है। हमने सॉस भी बनवाया है घर का, और जो बाहर की सॉसेस हैं इतना गंदा टमाटर यूज़ करती हैं, बहुत गंदा। उसका मैंने एक बार वीडियो देख लिया था, तब से मैंने सॉस खाना ही छोड़ दिया। लेकिन हाँ, घर का बना सॉस होता है तो मैं थोड़ा बहुत खा लेती हूँ और अवॉइड करती हूँ। बच्चे तो आपको पता ही है कि सॉस खाने के कितने शौकीन होते हैं। मेरा बेटा सम्राट भी बहुत शौकीन है, तो उसी की वजह से मुझे ये सॉस बनवाना पड़ा। तो मैंने सारे टमाटरों का सॉस बनवा दिया। सॉस भी आपको दिखाऊंगी कितना खूबसूरत और कितना टेस्टी बना है। और ये देखिए, ये गाजर का पौधा, गाजर की खेती कितना सुंदर हुई है, कितनी हरियाली है, ग्रीनिशनेस कितनी है, बहुत सुंदर लगता है। मैं अर्ली राइज़र हूँ दोस्तों, और मैं बहुत जल्दी उठ जाती हूँ सुबह मॉर्निंग में। देखिए अभी तक सूर्य देवता का आगमन नहीं हुआ है, हल्का हल्का रोशनी उन्होंने दिया है अभी। और चारों तरफ हमारे देखिए हरियाली ही हरियाली है। ये प्रभु की बहुत बड़ी नेमत है जो उसने हमें बख्शी है, और मैं हृदय से उनका आभार व्यक्त करती हूँ। दोस्तों आप सब भी अच्छे होंगे उम्मीद करती हूँ। मेरे बेटे के चैनल को यूं ही अपना आशीर्वाद देते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करते रहिए। Thank you so much. जय हिंद।